हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रतीक और स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। दोस्तों, अगर आप Google Pay application use करते हो और आपको उसके ऊपर आपका UPI ID चेक करना है तो वो कैसे चेक करना है ये मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो बिना किसी देरी के जल्दी से ये वाला वीडियो जो है हम स्टार्ट कर देते हैं। आईडी पता करने के लिए सबसे पहले आपको जो है यहाँ पे Google Pay का एप्लीकेशन जो है वो ओपन करना है। आपके पास Google Pay का एप्लीकेशन होगा जिस तरीके से मेरे पास यहाँ पे है, तो ये एप्लीकेशन जो है आपको सबसे पहले ओपन करना है। एप्लीकेशन ओपन करते ही आपने अगर कोई भी पिन यहाँ पे दिया हुआ है तो वो पिन आपको यहाँ पे एंटर करके आपको आगे बढ़ना है। पिन एंटर करने के बाद आपका Google Pay application जो है यहाँ पे ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा। और Google Pay में जो है आप दो तीन तरीके से यहाँ पे आपका यूजर आईडी, आपका UPI ID चेक कर पाओगे। तो उसके लिए सबसे पहले सबसे ईजी तरीका मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे होम स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पे जो स्कैन एनी क्यूआर वाला जो ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है सबसे पहले। तो जैसे ही आप वो ऑप्शन सिलेक्ट करोगे आपको देख यहाँ पे देखने मिल जाएगा कि स्कैनर का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। बट हमें यहाँ पे कुछ नहीं करना है। और जो सेकंड वाला ऑप्शन है यहाँ पे ये जो बारकोड वाला साइन आपको दिख रहा है या फिर क्यूआर स्कैन वाला जो साइन आपको दिख रहा है उसके ऊपर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आप यहाँ पे चेक कर सकते हो नेक्स्ट पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है, जहाँ पे ऊपर यहाँ पे नाम दिया गया है, कौन सा बैंक है आपका वो यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा। नीचे क्यूआर स्कैनर है, बार कोड है वहाँ पे, और जो उसके नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको आपका UPI ID यहाँ पे देखने मिल जाएगा। तो आपका जो भी UPI ID होगा वो आप यहाँ से चेक कर सकते हो। तो ये पहला तरीका था। सेकंड तरीका, आपको इसके अंदर और भी आईडीज अगर चेक करना हो तो उसी सेम एप्लीकेशन के ऊपर, उसी सेम आईडी के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो select UPI ID to display. यहाँ पे आप कोई भी एक UPI ID अपने लिए सिलेक्ट कर सकते हो। हालांकि आपने अगर मेरे पहले वाले वीडियोस जो है वो देखे होंगे तो उसमें मैंने बताया था कि पेटीएम और भीम एप्लीकेशन में UPI ID कैसे चेक करना है। तो उसमें आपने नोटिस किया होगा कि उसमें mobile number at the rate Paytm था पेटीएम वाले UPI ID के लिए, और जो भीम एप्लीकेशन का था उसमें mobile number at the rate UPI था। बट आप एक चीज़ यहाँ पे Google Pay में नोटिस कर सकोगे कि यहाँ पे जो है यहाँ पे कुछ चीज़ें दी गई है और at the rate okay I C I C I, यहाँ पे at the rate okay H D F C bank और at the rate okay Axis, ये चीज़ें हैं। वो इसलिए है क्योंकि Google Pay ने जो है इन बैंक के साथ जो है वो टाई अप किया है, तो आपका जो UPI ID जनरेट होगा वो इन्हीं बैंक को लेके जनरेट हो जाएगा। आप इन बैंक में से कोई भी एक UPI ID अपने लिए सिलेक्ट कर सकते हो। हालांकि मैंने यहाँ पे तीनों भी आईडीज जो है यहाँ पे एक्टिवेट कर दिए हैं और अभी फिलहाल के लिए जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है ये फर्स्ट वाला एप्लीके यहाँ पे ये आईडी जो है मैं फर्स्ट वाला आईडी यूज कर रहा हूँ। तो आप कोई भी आईडी सिलेक्ट कर सकते हो अपने चॉइस के हिसाब से। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो होम स्क्रीन से और स्कैन एनी क्यूआर वाले ऑप्शन से। तो ये पहला तरीका है। और जो सेकंड तरीका यहाँ पे निकल के आता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो आपका प्रोफाइल पिक्चर आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा। ये जो ऊपर कॉर्नर में आप देख सकते हो यहाँ पे आपका जो प्रोफाइल पिक है, यहाँ पे आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। प्रोफाइल पिक के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने मिल जाएगा। यहाँ पे नेक्स्ट पेज ओपन हो गया है और यहाँ पे आप चेक कर सकते हो बहुत सारी डिटेल्स है। इसमें भी अगर आप चेक करो प्रॉपरली तो यहाँ पे आपको आपका UPI ID देखने मिल जाएगा। तो ये UPI ID आप प्रोफाइल पिक वाले ऑप्शन में जाके भी चेक कर सकते हो और जो फर्स्ट वाला ऑप्शन मैंने बताया था स्कैन क्यूआर वाला, उसमें जाके भी आप चेक कर सकते हो। अब जो थर्ड ऑप्शन मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा वो इसी पेज के ऊपर है। तो आप यहाँ पे जो एक ऑप्शन आपको दिख रहा है बैंक अकाउंट्स का, बैंक अकाउंट्स वाले ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। तो बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करोगे तो वहाँ पे आपको आपके बैंक डिटेल्स देखने मिल जाएंगे। यहाँ पे मैंने दो बैंक अकाउंट ऐड करके रखा है ऑलरेडी, तो यहाँ पे दोनों बैंक शो कर रहे हैं। अगर मैं फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, फर्स्ट वाले बैंक अकाउंट पे क्लिक करता हूँ यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हो दो आईडी हमें यहाँ पे देखने मिल रहा है इस बैंक के लिए। तो ये हुआ यहाँ पे मेरे एक बैंक अकाउंट का। इसमें भी आप देख सकते हो at the rate okay S B I है और at the rate okay I C I है। तो ये दोनों चीज़ें भी आपको यहाँ पे देखने मिल जाएंगी। हम बैक जाएंगे और यहाँ पे हम दूसरा बैंक अकाउंट अभी सिलेक्ट करेंगे। तो ये बैंक अकाउंट जब मैं सिलेक्ट करूंगा तो आपको यहाँ पे भी देखने मिल जाएगा कि यहाँ पे भी तीन UPI ID जो हमने फर्स्ट स्टार्टिंग में देखा था वो यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा। तो इसमें आपको ओके आई सी आई सी आई है, okay H D F C bank है और ओके एक्सिस है। तो ये बैंक्स का आईडी मैंने जो है ऑलरेडी एक्टिवेट किया है। ये तीन तरीके हैं जिससे आप Google Pay के ऊपर आपका UPI ID चेक कर सकते हो। तो बस यही था आज की इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो, आपके काम का लगा हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। हो सके तो अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कर देना और मेरे चैनल को भी आप यहाँ पे सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।